हेलो दोस्तो स्वागत है आप सभी को हमारी चेनल में तो दोस्तो अप लोग कैसे हैं हम आसा करते हैं आप सब लोग अच्छे होंगे और हम भी अच्छे हैं दोस्तो तो दोस्तो आज हम बनाएंगे अंगूर का मिठाई तो अप लोग हमारी वीडियो में बने रहें शुरू स तो चलिए शुरुआत करते हैं तो दोस्तों अंगूर का मिठाई बनाने के लिए हमने यहां पर ले लिए हैं अंगूर को अच्छी तरह से धूल लिए हैं अभी अंगूर को ग्राइंडिंग करेंगे उसका जूस निकालेंगे तो दोस्तों हमने अंगूर को ग्राइंडिंग कर लिए हैं अभी छान लेंगे अंगूर का जूस को तो दोस्तों देख सकते होंगे तो दोस्तों देख सकते होंगे हमने चान लिए हैं इतना जूस निकला है इसमें आधा कटोरी पानी मिलाएंगे अगे तो दोस्तों आधा कटोरी पानी मिला रहे हैं अभी डाल देंगे सक्कर अच्छा से मिक्स करेंगे अभी डालेंगे कॉन फ्लावर थोड़ा थोड़ा करके मिलाएंगे काच्छी तरस मिक्स करेंगे मिक्स हो गया दोस्तों देख सकते हूंगे अप लोग अभी गेस करेंगे अभी पती ले चड़ा दिये हैं हमने डाल देते हैं और गेस चालू करते हैं तो दोस्तों स्लो गेस हमने गेस स्लो कर दिये हैं ऐसे मिक्स करेंगे गेस स्लो करके पकाएंगे तो दोस्तों स्लो गेस में पकाएंगे दस मिनट के अंदर पक जाता है मिठाई तो गेस हमने स्लो कर दिये हैं और अच्छा से चला रहे हैं दस मिनट के अंदर पक जाएगा हमारा मिठाई बनके रेड़ी हो जाएगा तो हमने slow gas में पका रहे हैं दोस्तों और gas फास करेंगे तो नीचे लग जाएगा आप ही थोड़ा सा green color डाल रहे हैं फिर से चला रहे हैं उसका color आप लोग देख सकते हैं कितना अच्छा हो रहे हैं तो दोस्तों हमारा मिठाई पक के रेजी हो गया बन गया आप लोग देख सकते होंगे इसका color भी कितना अच्छा दिसरा है और देख सकते होंगे पक गया अभी केस बन करेंगे तो दोस्तों 10 मिनिट हो गया है मिठाई बन के रेडी हो गया है आप लोग देख सकते होंगे कितना अच्छा color आया और खाने में भी बहुत तेस्टी लगता है दोस्तो, जेली जैसे तो दोस्तो देख सकते होंगे, अच्छी तरह से पक चुका है हमार मिठाई बनने के लिए रेडी हो गया और कलर भी देख सकते होंगे दोस्तो तो अबी बन करदेते हैं गेस अचलिया बन करते हैं गेस तो दोस्तो अभी डालेंगे जर्मन का बरतन है अपर देख सकते होंगे थोड़ा हमने तेल ले लिये हैं हाथ में अच्छी तरह से लगा लेंगे सब तरफ तो दोस्तो हमने तेल लगा लिये हैं बरतन में अभी डालेंगे बरतन में तो दोस्तों देख सकते होंगे हम अच्छा से शेट कर दिये हैं अभी रख देंगे फ्रीज में 20-25 मिनट के लिए तो दोस्तों देख सकते होंगे अब लोग हमने फ्रीज में रख दिये थें मिठाई को और आदा गंता हो चुका है तो दोस्तों अभी इसको फ्लेट में निकाल लेते हैं इसे पल्टी कर देते हैं देख सकते होंगे कितना अच्छा दिख रहा है दोस्तों हमारी मिठाइवन के रेड़ी हो गया तो अभी इधर हमने लिए हैं बदाम लिए हैं और पिस्ता बदाम लिए हैं तो इसको जरा सजा देते हैं तो दोस्तो देख सकते होंगे हमने सजा दिये और करके दिखाते हैं दोस्तो आप लोग को देख सकते होंगे कितने अच्छी तरह से कट रहे है तो देख सकते होंगे दोस्तो कितने अच्छा से दीख रहे हैं खाने में भी बहुत तेस्टी है दोस्तो तो आप लोग बना के ख लिजेगा और कोमेंट कीजेगा दोस्तो कैसे लग रहा हमारे मिठाइ अंगूर का तो दोस्तो हमारी अंगूर का मिठाइ आप लोग को पसंद आए हो तो लाइक सब्सक्राइब करना मत भूलेगा दोस्तो तो चलिए मिलते हैं नेक्स वीडियो में